देखो अभी भी नहीं इजेक्ट हो रहा है इलेक्ट्रॉन। अब जैसे ही थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा का लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होगा, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। देखते रहिएगा, एक आप देखो, ये देखो, ये हो गए इसकी 46, 43, 40, 640। अब ये लाइट पड़ते ही देखो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो गया, स्टार्ट हो गया ना। तो इस फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोलेंगे, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी। ठीक है। डुअल नेचर और मैटर एंड रेडिएशंस, जो नया चैप्टर है बहुत इजी है और बहुत आसानी से नंबर आप करके दे करके चला जाता है। ठीक है, dual nature of matter and radiations. अब इसमें सबसे पहले हम लोग बात करेंगे छोटा सा वर्ड से, वो है लालच। क्या होता है? लालच। लालच क्या होता है बताएगा कोई? लालच कब होता है इंसान के मन में? लालच कब आती है? जब कोई चीज देखता है, देखने के बाद तुरंत निकल के बाहर आने लगता है, है कि नहीं? तो जैसे मैं बोलूं, मैं यहां पर एक करोड़ रुपए रख देता हूं, ठीक है, एक हजार करोड़ रुपए रख देता हूं, और मैं यहां से दरवाजा बंद करके मैं कहीं चला जाता हूं और आप लोग यहां बैठे हैं, तो मन में क्या आएगा? थोड़ा सा तो लालच आएगा। हो सकता है इनमें से कोई एक लड़का निकले, अपना जगह छोड़ करके यहां आए और पैसा लेके वापस थोड़ा बहुत निकल जाए, पूरा ना लेके जाए, थोड़ा बहुत लेके चला जाए। ऐसा होगा क्या? इसका मतलब वो सीट कब छोड़ा? जब उसको कुछ लालच आया, है ना। तो ऐसा ही काम हमारे इस मॉडर्न physics में भी होता है। इसको हम बोलते हैं बेटा वर्क फंक्शन। क्या बोलते हैं? Work function. वर्क फंक्शन क्या होता है? किसी मेटेलिक सरफेस को, ध्यान से सुनिएगा, किसी मेटेलिक सरफेस को कितना कम से कम एनर्जी दिया जाए कि इस मेटेलिक सरफेस पे जो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, इस सरफेस को छोड़ के कहां आ जाए? बाहर आ जाए। मतलब कितने हजार करोड़ का लालच दिया जाए कि वो अपना जगह छोड़ करके बाहर आ जाए। जैसे चोर होते हैं, चोर को पकड़ने का तरीका क्या होता है? उनको लालच दो, उनको चोरी करने का छूट दो, कभी ना कभी तो बाहर निकलेंगे ही निकलेंगे दोबारा चोरी करने के लिए, तभी पुलिस उनको पकड़ लेती है। तो यही काम यहां पर भी होता है। सिंपल से बात कहें कि अगर हम किसी, कौन आ गया भाई, अगर हम किसी मेटल सरफेस को कितना मिनिमम एनर्जी दे दें कितना मिनिमम एनर्जी दे दें कि इलेक्ट्रॉन इस मेटल सरफेस को छोड़ करके कहां आ जाए, बाहर आ जाए। Then this minimum energy is known as what? Work function. समझ में आया? तो मैंने एक हजार करोड़ का आपको लालच दिया तो एक हजार करोड़ क्या हो गया आपके पास, वो मिनिमम एनर्जी हो गया जिसके वजह से आप अपना सीट छोड़ करके आए उस पैसे को लेने के लिए। वो क्या कहलाएगा आपके पास? Work function. The minimum energy required to eject an electron from the metal surface is called work function. अब थोड़ा सा एक बात मैं आपको बताता हूं, एक बात ध्यान से सुनिएगा, बहुत जरूरी चीज है। अगर इलेक्ट्रॉन अपनी जगह छोड़ करके ऊपर आ रहा है तो शायद हम लोगों ने केमिस्ट्री में एक बात पढ़ा है कि अगर कोई मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करता है तो उसके ऊपर चार्ज कैसा आएगा? पॉजिटिव। तो भाई साहब यहां तो पॉजिटिव चार्ज आ गए, यहां निगेटिव चार्ज आ गए, फिर से इनको अपनी तरफ खींच लेगा, खींच लेगा ना। लेकिन यही चीज को हमको सीखना है, कब ना खींच पाए, कब ना खींच पाए कि इसको जो एनर्जी दिया जाए वो इतना सफिशिएंट एनर्जी दिया जाए कि वापस इसको खींच ना पाए। कहां छोड़ दे? उठा के ऊपर मेटल सरफेस से बाहर छोड़ दे, वापस अपने मेटल सरफेस पे खींच ना पाए। दैट मिनिमम एनर्जी को ही हम क्या बोलते हैं? वर्क फंक्शन। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए एग्जामिनर पूछते हैं, है ना। सो, चलिए पहला हेडिंग लिखिएगा आप लोग, वर्क फंक्शन। फटाफट हेडिंग लिखिएगा work function. The minimum energy, the minimum energy required, the minimum energy required to eject an electron, the minimum energy required to eject an electron from the metal surface, from the metal surface is called work function. Bracket में इसको फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, लिख लीजिएगा। The minimum energy required to eject an electron from the metal surface is called work function. ठीक है, चलिए आगे फिर से देखते हैं। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि यहां किस किस टाइप की एनर्जी देके आप इलेक्ट्रॉन को बाहर निकाल सकते हैं। हम चाहे एनर्जी तो बहुत होते हैं, इसका मतलब पहला अगर हम बात करें, अगर इलेक्ट्रॉन एमिशन में पहला बात करें, इसको हम बोलते हैं थर्मोआयनिक एमिशन।
थर्मोआयनिक एमिशन में क्या होगा, किसी मेटल सरफेस को कितना क्या दिया जाए, ये क्या है, हीट। थर्म मीन्स क्या होता है, हीट। थर्म वर्ड यूज ही होगा आपके पास हीट से। कितना हीट दिया जाए, कितना कम से कम हीट दिया जाए कि इलेक्ट्रॉन इस मेटल सरफेस को छोड़ करके बाहर आ जाए, ऐसे एमिशन को हम क्या बोलते हैं, थर्मोआयनिक एमिशन। कभी-कभी आपने देखा होगा, आप लोग हीटर पे कोई चीज खाना वाना बनाते होंगे और हीटर का कॉइल उसके टच में नहीं रहता है, उस बॉडी, मतलब जैसे मान लो ये हीटर का कॉइल है और ये मेटेलिक बॉडी है, थोड़ा दूरी भी रहता है, तो कभी-कभी आपको झटका लगता है, आप नंगे पांव रहते हैं तो। ऐसा क्यों होता है? इसका मतलब किसी मेट-, वो जो कॉइल है वो भी एक मेटल है, वो उसको इतना कम से कम हीट दे दिया जा रहा है तो वहां से भी इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, एमिशन होता है, बाहर निकलता है, बाहर निकलते ही वो एक वर्चुअल पाथ बनाता है जिसकी वजह से करंट फ्लो करता है और उस बॉडी में दौड़ने लगता है और आपको लगता है शॉक। ठीक है, इसको ही हम क्या बोलते हैं बच्चों, थर्मोआयनिक एमिशन, कि किसी भी मेटल सरफेस को कितना कम से कम क्या दिया जाए, हीट दिया जाए कि इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस को छोड़ करके बाहर आ जाए, इसको हम बोलते हैं थर्मोआयनिक एमिशन। अच्छा, इसकी बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी हमें सेमीकंडक्टर्स में, है ना। सेमीकंडक्टर में हम लोग दो कहानी पढ़ेंगे, कंडक्शन बैंड, एक वैलेंस बैंड। तो वैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन्स होता है उनको हीट देके एक्साइट कराते हैं ऊपर, हीट देते, हीट भी क्या है, एनर्जी। सिंपल सी बात आपको एक बात बताता हूं, एक याद रखना बच्चों, एक सिंपल सी कहानी क्या होता है इसमें मोटी मोटा। जैसे आप लोग बैठे हो, ठीक है, और आपके सबके टेबल के नीचे मैं ना एक आग लगा दूं तो क्या होगा, वहीं बैठे रहोगे या छटकोगे? छटकोगे ना। तो वही काम यहां पर भी हो रहा है कि हम नीचे से एनर्जी दे रहे हैं, कहीं से एनर्जी दो, जरूरी नहीं नीचे से, तो और इलेक्ट्रॉन क्या होगा, जैसे मान लो आप इलेक्ट्रॉन हो, आप मेटल सरफेस छोड़ के कहां आ गए, बाहर आ गए, है ना। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, थर्मोआयनिक एमिशन, मोटी मोटा तौर पर देखा जाता हूं। दूसरा होता है बच्चों, उसको हम बोलते हैं फील्ड एमिशन। इसको इकट्ठा लिखवा देते हैं, समझिएगा पहले। फील्ड एमिशन, इसका मतलब क्या है बेटा, बात नहीं, किसी मेटल सरफेस को कितनी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाए, कितनी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में रख दिया जाए कि इस मेटल सरफेस पे जो इलेक्ट्रॉन है वो इस सरफेस को छोड़ के कहां आ जाए, बाहर आ जाए। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, field emission. Sir field emission मतलब समझ में नहीं आया आपकी बात। आपने टीवी देखा है? आप सबके घर पर डब्बा वाला टीवी देखा है? वो फ्लैट वाली नहीं बात कर रहा, आजकल का एलईडी और एलसीडी टीवी की बात नहीं कर रहा हूँ। जो डब्बा वाला बड़ा सा टीवी आता है उसको बोलते थे CRT monitor, cathode ray tube monitor, ठीक है। उस ट्यूब के अंदर क्या होता था बेटा, बहुत सिंपल सी एक फंडा होता है, आप याद रखिएगा। उस ट्यूब के अंदर एक मेटालिक रॉड होता था, कुछ ऐसा पिक्चर ट्यूब होता था, मैं आपको दिखा दूं ऐसे, ठीक है, ऐसे आपका स्क्रीन होती थी सामने, पीछे एक ऐसे आरजीबी लाइट यहाँ जलती थी, है ना, और यहाँ से एक तार आता था, और यहाँ पर कभी भी आप टीवी देखा होगा तो यहाँ एक ईएचटी लगा होता था। ईएचटी मतलब होता है एक्स्ट्रा हाई टेंशन। अब तो आप टीवी को आप कितना सप्लाई देते हो, टीवी को कितना वोल्टेज में खोजते थे बताओ? 220 वोल्ट।
दो सौ बीस।
इसका मतलब आपके हिसाब से ये टीवी कितने पे ऑपरेट हो रहा है?
दो सौ बीस।
220 वोल्ट, मतलब सारा का सारा जगह पे कितना होगा, अंदर 220 वोल्ट होगा।
दो सौ बीस।
ऐसा नहीं होता है। कलर टीवी में यहां पर लगभग लगभग 33,000 वोल्ट होता है। ब्लैक एंड व्हाइट टीवी में 11,000 से लेकर के 33,000 वोल्ट अंदर होता है।
आता है।
ये ईएचटी बनाता है, ये ईएचटी एक्स्ट्रा हाई टेंशन इतना ज्यादा वोल्ट बनाता है। यहां पे कभी देखना ना, एक चिप्पी टाइप का चिपका होता है, कभी भी टीवी खोलना या टीवी खुले हुए दुकान में देखना, चिप्पी टाइप का चिपका होता है। वो क्या करता है, इस 220 वोल्ट को क्या करता है, स्टेप अप कर देता है, बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। क्यों बढ़ाता है? क्योंकि हमको चाहिए यहां पर एक स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड, और जब स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड में ये प्लेट से जब स्ट्रांग इलेक्ट्रिक फील्ड पास करेगा तो यहां से इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होता है। और कहां जाता है इलेक्ट्रॉन? सामने जो स्क्रीन देखा होगा ना, जब कभी आप अपनी टीवी को बंद करके बहुत नजदीक से देखेंगे तो छोटे-छोटे डॉट नजर आते हैं। उस छोटे-छोटे डॉट को हम लोग बोलते हैं पिक्सल। क्या बोलते हैं? पिक्सल। वो इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इस मेटल सरफेस से निकल करके इस सबको हिट करने लगता है, और जहां जहां हिट करता है वहां वहां स्क्रीन पे चमक आ जाती है, रास्टर आ जाती है। तो इसी एमिशन को क्या बोला गया? Field emission. इसका मतलब किसी मेटल सरफेस को एक स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा गया, लगभग जो फील्ड होती है वो होती है ten to the power eight volt per metre, है ना। इतना स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड में अगर किसी मेटल सरफेस को रखा जाए तो इस मेटल सरफेस से वापस से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का एमिशन होगा। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Field emission. बात समझ में आ गई? यस नो? तो what is field emission? When the metal surface is placed in strong electric field, then the electron is ejected from the metal surface is known as field emission. And तीसरा जिसमें, जिसके बारे में पूरे चैप्टर के में पढ़ना है वो है आपके पास photo emission. Photoelectric emission, photo emission नाम से होता है। फोटो एमिशन में क्या होता है, किसी मेटल सरफेस पे फोटो मतलब, फोटो मतलब लाइट, किसी मेटल सरफेस पे क्या इंसिडेंट करेंगे, लाइट इंसिडेंट करेंगे, और उस लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी हम लोग आगे पढ़ेंगे, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या उससे ज्यादा की लाइट अगर इंसिडेंट करेंगे तो ये क्या होगा, इलेक्ट्रॉन इस सरफेस को छोड़ के क्या आएगा, बाहर आ जाएगा। इस फिनोमिना को हम क्या बोलते हैं, फोटो एमिशन, और इस इफेक्ट को हम बोलते हैं photoelectric effect. बात समझ में आ गई?
तो हमको डिटेल इसी के बारे में पूरे चैप्टर में पढ़ना है और इसका एक एक्सपेरिमेंटल वेरिफिकेशन 100% बोर्ड एग्जाम में आता है। 220%, 5000%, 5 लाख परसेंट, जितना कहना है कह लो, एक आएगा जरूर, है ना। इसका एक ऑब्जर्वेशन जरूर आता है, तीन ऑब्जर्वेशन एक जरूर आता है। क्लियर हुआ? तो हेडिंग लिखिएगा बच्चों, टाइप्स ऑफ एमिशन। फटाफट बिना बात किए लिखते चलिए, types of emission, types of emission. उसके अंदर पहला heading thermionic emission, thermionic emission, ठीक है, थर्मोआयनिक एमिशन लिखिए। The process of emission of electron, the process of emission of electron when a metal surface is heated, when a metal surface is heated is called
सर सर एक बार रिपीट कर दीजिए।
the process of emission of electron, electrons, the process of emission of electrons when, when metal surface is heated, when metal surface is heated is called, is called thermionic emission. Next, field emission. Next, field emission. When a metal surface, when a metal surface is placed in strong electric field, when a metal surface is placed in strong electric field, bracket में लिखिएगा that is 10 to the power 8 volt per meter approx, 10 to the power 8 volt per meter approx, bracket बंद. Then the electron is ejected from the metal surface, then the electron is ejected from the metal surface is called ejected from the metal surface is called field emission.
It's called field emission. Next, next क्या है? Photoelectric emission, photoelectric emission, photoelectric emission लिखिए। The process of, the process of emission of electrons, the process of emission of electrons when, when light of suitable frequency, when light of suitable frequency is incident on it, is incident on it is called photoelectric emission, is called photoelectric emission. And this process of emission of electron from the metal surface, and the process of emission of electron from the metal surface, process नहीं phenomena लिख लेना, and this phenomena of emission of electron from the metal surface, and the phenomena of emission of electron from the metal surface is known as photoelectric effect, is known as photoelectric effect. ठीक है बेटा, तो पहले वर्क फंक्शन क्या था जल्दी बताओ। किसी मेटल सरफेस को क्या दिया जाए? मिनिमम एनर्जी दे, तो क्या करे इलेक्ट्रॉन? मेटल सरफेस छोड़ करके बाहर आ जाए, है ना। उसी तरीके से जैसे आजकल के जमाना में कोई लड़कियाँ कहती हैं कि जी चलो भाग चला जाए, तो लड़के बा-, उनको बातों में आ जाते हैं, घर छोड़ के भाग आते हैं। तो लड़कियाँ का जो बात हुआ वो क्या हुआ? मिनिमम एनर्जी। अब वो घर क्या हुआ? मेटल सरफेस छोड़ करके कौन बाहर आया? लड़के। यही कहलाता है क्या? वर्क फंक्शन। एक लाइन में तो बच-, बच्चे बच्चे जानते हैं। इसमें तीन टाइप्स के एमिशन होते हैं। हीट देके इजेक्ट कराएँगे इलेक्ट्रॉन को तो क्या कहलाएगा? Thermionic emission. Strong electric field में रख करके इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कराएँगे तो फील्ड एमिशन। लाइट दे करके इलेक्ट्रॉन को इजेक्ट कराएँगे तो photoelectric एमिशन। समझ में आ गया यहां पर? यस नो। अब ध्यान रखने वाली बात यह है, जब भी हम लोग यहां बात कर रहे हैं तो हम एक वर्ड बोल रहे हैं मिनिमम एनर्जी। यहां पे क्या बात कर रहे हैं? मिनिमम एनर्जी। यहां कौन सा एनर्जी लगा था? लाइट एनर्जी, इलेक्ट्रिक फील्ड की कहानी थी। यहां, यहां पे भी लाइट एनर्जी, यहां हीट एनर्जी, है ना। तो यहां जो एनर्जी है, अब इस एनर्जी को हम लोग जूल में नहीं रिप्रेजेंट करेंगे। अब इस चैप्टर में, इस चैप्टर के बाद जो भी चैप्टर्स आएंगे उसमें हम लोग एनर्जी को, एनर्जी को पीछे बैठो, हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे इलेक्ट्रॉन वोल्ट में, ठीक है। जूल में ना रिप्रेजेंट करेंगे, किसमें करेंगे? इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। अब याद रखिएगा बच्चों, वन ईवी, वन ईवी, ईवी का मतलब होता है electron volt. One EV equal to होता है one point six into ten to the power minus nineteen joule. याद रखना ये रिलेशन, नोट में नीचे लिख लो चाहो तो। One electron volt equal to होगा one point six into ten to the power minus nineteen joule. अब इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जमाना हम लोग स्टार्ट करेंगे, है ना। आज तक आप लोग जूल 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 करते आए थे। अब अगर मैं बोलूं कोई आपके पास जूल में दिया उसको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में कन्वर्ट करना है तो क्या करोगे? इतने से डिवाइड कर दोगे, one point six into ten to the power minus nineteen से डिवाइड कर दोगे तो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ईवी में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। ज्यादातर आपके पास जो क्वेश्चन आएगा और आता है वो हमेशा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही पूछा जाता है। आगे भी जब आप एटम न्यूक्लियाई पढ़ेंगे वहां भी कुछ एनर्जीज हम लोग को निकालना होगा, है ना, क्यू एनर्जी निकालना होता है, बहुत तरीके के एनर्जी निकालना होता है, और ज्यादातर एनर्जी हमको इलेक्ट्रॉन वोल्ट में ही निकालना होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन वोल्ट अब मोटी मोटा जान लो, ये भी हो गया एक एनर्जी की यूनिट, है ना। जैसे जूल था, अर्ग था, कैलोरी था, उसी तरीके से ईवी भी क्या है, एक एनर्जी की यूनिट हम लोग मान लेते हैं, आज से अपने जहन में बैठा लेते हैं। किसी को यहां तक दिक्कत तो बोलो। नो सर। अब हम दिक्कत पैदा करने वाले हैं क्योंकि अब टॉपिक स्टार्ट होने वाली है खतरनाक। आइए हम लोग बात करते हैं photoelectric effect, experimental verification for photoelectric effect, very important, थोड़ा ध्यान देंगे, यही आता है एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट आता है, ठीक है। समझिएगा पहले, experimental verification for photoelectric effect.
ध्यान से सुनिए। तो यहाँ पर ये जो आपके पास दिख रहा है, जो जो चीज मैं अभी समझा रहा हूँ उसको समझते जाइएगा, अपने से भी लिखने का प्रयास नहीं करेगा, मौका देंगे। ये आपके पास एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब है, इसके अंदर एयर नहीं है, इसके अंदर एयर नहीं है। इसका ऊपर का जो विंडो है वो क्वार्ट्ज फाइबर का बना हुआ है, शीशे का नहीं। बाकी बॉडी शीशे का है, लेकिन ऊपर का जो विंडो है वो क्वार्ट्ज फाइबर का है। सर क्यों? पहले काम कि सर हम ग्लास का भी तो बना सकते थे, ग्लास का क्यों नहीं बनाया? क्योंकि ग्लास जो है वो यूवी लाइट को अंदर जाने नहीं देगा, ठीक है। क्वार्ट्ज फाइबर यूवी को भी क्या करता है, अलाउ करता है कि जाओ तुम भी अंदर मजा ले लो, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग कौन सा विंडो लगाएँगे, क्वार्ट्ज विंडो या क्वार्ट्ज फाइबर आप लिखेंगे, ठीक है। ध्यान से समझते जाइएगा। अब यहाँ दो प्लेट्स आपको दिखाई दे रहे होंगे। प्लेट एक ये दिखाई दे रहा है, इस प्लेट को बोलते हैं सी, कैथोड या एमिटर। सी का मतलब होता है कैथोड या एमिटर, कैथोड या एमिटर, यहीं से इलेक्ट्रॉन एमिट होना स्टार्ट होगा। ए का मतलब होता है एनोड या इसको हम बोलते हैं कलेक्टर। ये इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, कलेक्ट करेगा, ठीक है। सब कुछ टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बस समझते जाइए, मैं बताऊँगा उस तरह से आप लिखते जाइएगा। हो गया। अब यहाँ पर एक चीज ये दिखाई दे रहा है, बहुत खिचड़ी टाइप का, इसको हम लोग बोलते हैं कम्यूटेटर। कम्यूटेटर क्या है, बहुत मोटी मोटा मैं आपको बात एक लाइन में समझाता हूँ कम्यूटेटर की कहानी क्या है। ये देखो, अब बड़ा फिगर करूँगा तो ज्यादा क्लियर होगा। कम्यूटेटर की कहानी क्या है, अगर हम इसको ये वाला देखो, ये किसका टर्मिनल आया है, कैथोड से ये ऐसे आया हुआ है और यहाँ पर गया है, और ये वाला टर्मिनल किससे आया है, एनोड से आया, यहाँ आ गया। अगर इस टर्मिनल को बेटा यहाँ जोड़ दें और इस टर्मिनल को यहाँ जोड़ दें, इसका मतलब कैथोड को आपने कैसा दिया, पॉजिटिव दिया, एनोड को तब कैसा दिया, नेगेटिव दिया, है ना। अब अगर मैं चाहूँ तो ये वाला टर्मिनल को उठा के यहाँ जोड़ दूँ और ये वाला टर्मिनल को यहाँ पे जोड़ दूँ, तो अब एनोड कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव, और कैथोड कैसा हो जाएगा, नेगेटिव। तो कम्यूटेटर का काम बस इतना ही है कि हम इसकी पोलैरिटी जब चाहें तब रिवर्स कर सकते हैं। यहाँ से इसको यहाँ जोड़ा, यहाँ जोड़ा तो ये पॉजिटिव या नेगेटिव, इसको इधर जोड़ दिया, इसको इधर जोड़ दिया तो ये पॉजिटिव और ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो कम्यूटेटर का काम है पोलैरिटी चेंज करने का काम करेगा हमारे पास। कि मैं अगर ए का पोलैरिटी नेगेटिव रखना चाहता हूं कि पॉजिटिव रखना चाहता हूं, जैसा पोलैरिटी रखना चाहता हूं वो कम्यूटेटर के थ्रू हम लोग करते हैं। अब सीरीज में यहां पर एक माइक्रो एमीटर कनेक्ट किया गया। ध्यान से ये सुनने वाली बात है, बहुत सारे बच्चे गलत करते हैं और ये लिख देते हैं एम ए, ये गलत होता है।
मिली एमीटर नहीं यूज होगा, यहाँ पर क्या यूज होगा? माइक्रो एमीटर। माइक्रो मतलब यहाँ बहुत छोटी करंट बनती है, बहुत कम करंट बनती है, और बहुत कम करंट को मेजर करने के लिए हमें माइक्रो एमीटर की जरूरत पड़ती है। मिली एमीटर से बहुत कम करंट मेजर नहीं कर सकते, ठीक है, इसी वजह से माइक्रो एमीटर यूज करते हैं। एग्जामिनर ये जरूर देखता है फिगर में, ध्यान दीजिएगा। और पैरेलल में क्या लगता है? एक वोल्ट मीटर लगता है और साथ में एक रियोस्टेट लगा है कि आप वोल्टेज को बढ़ाइए या घटाइए, उस हिसाब से यहाँ पे कुछ ना कुछ वेरी होता हुआ दिखाई देगा। तो ये सिंपल सा फिगर था, ठीक है। एक इवैक्यूएटेड ग्लास ट्यूब में दो चीज लगा हुआ है, C for cathode, cathode means emitter, यहाँ से इलेक्ट्रॉन एमिट हो रहा है देखो, और कहाँ पे जाकर कलेक्ट हो रहा है? एनोड के पास कलेक्ट हो रहा है, इस वजह से उसका नाम हम लोगों ने क्या दिया है? कलेक्टर भी दिया है। इनिशियली ये जो हमारे पास ए होता है वो बैटरी के नेगेटिव से, पॉजिटिव से या नेगेटिव से किसी से भी हम कनेक्ट करेंगे। अब कैसे कनेक्ट करेंगे हम आपको बताते हैं, है ना। और इसको हम पॉजिटिव से कनेक्ट कर देते हैं, इलेक्ट्रॉन कैथोड से निकलेगा, एनोड की तरफ जाएगा, कैसे जाएगा, क्या जाएगा, कब होगा, क्या होगा, मैं आप सबको समझाता हूं। यहां तक फिगर में कोई दिक्कत है तो बताओ। नो सर। वीडियो वाला, अरे बनाना नहीं है, बनाने के लिए मैं आपको मौका देंगे, डोंट वरी। वीडियो वाला फिगर में कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन, कोई क्वेश्चन तो पूछो बेटा। वीडियो वाला बच्चों कोई दिक्कत? Yes no?
Low battery, please charge.
कौन बोल रही है जी लो बैटरी प्लीज चार्ज? अच्छा चलो आप देखते हैं, समझने का प्रयास करते हैं। इसमें पहला कहानी तो मैं कुछ चीजें तो रखा हूं, शायद मैं आपको दिखा भी सकता हूं, मैं तो बहुत अंतर्यामी आदमी हूं, मैं रखा भी हूं और आपको मैं दिखाने का प्रयास भी करूंगा। मेरे पास सारा चीज अवेलेबल है। बैटरी कहीं दिख रहा है कि नहीं तुम लोग को? होना चाहिए बैटरी भी बेटा, बात नहीं तभी समझ में आएगा, नहीं तो बात करोगे तो कुछ नहीं आएगा। पहले एक छोटा सा कहानी देखो, ठीक है, वहीं बैठो जहां बैठे हो। अच्छे बच्चे हो ना तुम, you are a good boy. हो गया तो लेट, ये तो सोचो कि नाम के पीछे लेट लग रहा है, है कि नहीं? तो देखो बेटा, मैंने यहां पे एक एलडीआर लिया, सिंपल सा छोटा सा एलडीआर। ये आप लोग को शायद दिखाई दे रहा हो तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं दिख रहा होगा तो और अच्छी बात है। दिख रहा है कि आप लोग को? एक छोटा सा एलडीआर है। इस एलडीआर के सीरीज में एक मैं क्या लगाता हूं, एक एलईडी बल्ब लगाता हूं। बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड सर्किट नहीं बनाता हूं, दो सर्किट बनता है, एक डार्क सर्किट, एक लाइट सर्किट। तो मैं लाइट सर्किट आपको बना के दिखा रहा हूं क्योंकि यही मुझे भी पढ़ाना है और यही मुझे समझाना है। दिख गया? एक एलईडी के साथ क्या लग गया, एक एलडीआर। अब मैं एक बैटरी को इनके साथ क्या करता हूं, कनेक्ट करता हूं।
मैं एक बैटरी को इसके साथ कनेक्ट करता हूँ। कोई बच्चा मोबाइल फोन लाया है? प्लीज मुझे दे दे, उसका फ्लैश लाइट जला के रख दीजिए, वहीं रख दीजिए, वहीं रख दीजिए, थैंक यू। अब मैं करता हूँ इस ट्यूबलाइट को बंद। किससे बंद होगा भाई साहब? इससे बंद होगा। चलो, आप लोग को ये बल्ब जलता हुआ दिख रहा है क्या? वीडियो वालों, आप लोग को ये बल्ब इस, ये जलता हुआ दिख रहा है? थोड़ा कम। अब जैसे जैसे इस एलडीआर पर मैं लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाऊँगा, ये बल्ब की ग्लोनेस देखो क्या हो रहा है, बढ़ रही है कि घट रही है? बढ़ रही है ना। देखो हम नीचे कर दिया, अब देखो ऊपर कर दिया तो इंटेंसिटी क्या हो रही है? वीडियो वालों तुम लोगों को दिख रहा है कि नहीं? देखो वीडियो वालों को शायद नहीं दिख रहा है, दिख रहा है? ये देखो बल्ब की इंटेंसिटी कैसी है, जैसे जैसे इस पे लाइट की इंटेंसिटी मैं बढ़ा रहा हूँ बल्ब की ग्लोनेस क्या हो रही है, बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो अब देखो, ये देखो यहीं पे देखो, ऐसे देखो और ऐसे देखो, ये देखो दिख रहा है आपको? बोलो बच्चों, ये देखो इंटेंसिटी बस आप चेक करो बढ़ रहा है,
Low battery, please charge.
ये देखो है ना। ये कैसे हो रहा है? यहां लाइट जल, अब अगर हम पूरी रूम डार्क कर दें तो ये थोड़ा भी नहीं जलेगा। ये पूरी रूम अब अगर हम डार्क कर दें तो ये थोड़ा भी नहीं जलेगा। अरे नहीं तो मेरा ये भी बंद हो जाएगा, अभी कर कर रखा ही नहीं। आपको हम बता दे रहे हैं कि ये अगर इसके ऊपर हम पूरे तरीके से अगर ऐसे ढक दे दो, लो ढक दिया, जल रहा क्या? थोड़ा भी नहीं ना, क्योंकि इसको पूरे हाथ से हमने ढक दिया। अब हटाते हैं तो देखो जल गया। अब देखो इसके ऊपर पूरा हम डार्क कर देते हैं, बंद, जल गया, बंद, जल गया, दिख रहा है? इसका मतलब इसके ऊपर लाइट पड़ रही है और लाइट की इंटेंसिटी देखो ध्यान से, धीरे धीरे अगर लाइट की इंटेंसिटी धीरे धीरे इसके ऊपर बढ़ा रहे हैं तो इसकी, इसकी ब्राइटनेस बढ़ रही है या घट रही है? बढ़ रही है ना। इसका मतलब इसके अंदर करंट ज्यादा जा रहा होगा, तभी तो बल्ब की ग्लोनेस बढ़ रही होगी। इसका मतलब जैसे जैसे हम लाइट की इंटेंसिटी बढ़ाते हैं वैसे वैसे फोटो इलेक्ट्रिक करंट भी क्या होता है, बढ़ता चला जाता है। समझ में आया? सो पहला जो आपके पास ऑब्जर्वेशन है वो है इफेक्ट ऑफ, अरे बेटा ध्यान से सुनो प्लीज, इसमें तीन ऑब्जर्वेशन है, तीनों को आपको याद रखना पड़ेगा। तो observation number one, observation number one, इसको हम बोलेंगे effect of intensity of light on photoelectric current.
ठीक है, effect of intensity of light on photoelectric current. अब मैं इसका पहले आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं और इसके बाद मैं इसको आपको समझाने का प्रयास करूंगा। शायद ये कुछ पल के लिए गायब हो जाए और इसकी जगह chandan sir वापस आ जाए, तो मैं इस केबल को इसके अंदर प्लग करता हूं। आ जाओ भाई H D M I to. So अब आपको यहां पर एक बहुत बेहतरीन सा एक्सपेरिमेंट दिख रहा होगा photoelectric effect का। देखो जब लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट हो रही होगी तो मेटल सरफेस से इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होकर के इधर जा रहा है, जा रहा है क्या? यस नो, वीडियो वालों जल्दी बताओ, बोलो बेटा। अब मैं क्या करता हूं, पहला काम, ये लाइट इलेक्ट्रॉन कब इजेक्ट होगा? जब इस मेटल सरफेस पे जो लाइट पड़ रही है उसकी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या उससे बड़ी की फ्रीक्वेंसी के लाइट इंसिडेंट होगा तब। जैसे मैं देखो, अगर इसकी फ्रीक-, अब बताओ किस लाइट की वेवलेंथ ज्यादा होती है? रेड। अगर उसकी वेवलेंथ ज्यादा होती है तो फ्रीक्वेंसी क्या होगी? सबसे कम होगी। इसका मतलब अगर हम इसके ऊपर रेड लाइट जलाएं तो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होना चाहिए कि नहीं? नहीं होना चाहिए। देखो चेक कर लेते हैं, यहां से मैं यहाँ पे इंटेंसिटी चेंज करता हूं। देखो रेड लाइट जला रहा हूं, अब देखो यहाँ पे मैंने रेड लाइट पे ले गया, पड़ रहा है, इलेक्ट्रॉन इजेक्ट हो रहा है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो क्या है? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम है, तो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं हो रहा है। अब धीरे धीरे देखो मैं इसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ा रहा हूं, यहां पर धीरे धीरे मैं बढ़ा रहा हूं, आगे बढ़ रहा हूं। देखो अभी भी नहीं इजेक्ट हो रहा है इलेक्ट्रॉन। अब जैसे ही थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा का लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट होगा, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो जाएगा? स्टार्ट हो जाएगा। देखते रहिएगा, एक आप देखो, ये देखो, ये हो गए इसकी 46, 43, 40, 640। अब ये लाइट पड़ते ही देखो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो गया? स्टार्ट हो गया ना। तो इस फ्रीक्वेंसी को हम क्या बोलेंगे? Threshold frequency. अब ये कोई एक सीजियम मेटल है, उसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी मान लेते हैं हमने कितना है, 469 टेराहर्ट्ज। ठीक है, तो अलग-अलग मेटल का थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग-अलग होता है। अब सीजियम के बजाय अगर हम कोई और भी मेटल यूज कर सकते थे, उसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग होगा। जैसे मैं बोलूं आप किसको कैल्शियम यूज करना चाहते हैं, आप कैल्शियम यूज कर लो। देखो अब इसका अलग होगा, इसका थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी और ज्यादा होगा, इस पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन हो ही नहीं रहा है। कोई और ले लो, हम्म, लेड ले लो, लेड पे भी कोई इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं हो रहा है। कोई और ले लो, सी-, अ, रुबिडियम ले लो, इस पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन देखो हो रहा है, कितने पे हो रहा है? 521 ना, 582। लिथियम ले लो, सोडियम ले लो, सोडियम पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन देखो हो रहा है, उसकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी पाँच सौ छियासठ। मतलब सारे मेटल की क्या होती है थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है। हाँ थोड़ा वो ब्लू हो गया, आपको नहीं दिख रहा होगा, देखो और भी कम होगा, 500 लगभग इक्यावन पे नहीं है, चौवन पर है ना। तो उसके अलग अलग थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होती है। पहले बात समझ में आया? इसका मतलब इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन कब होगा? जब लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट हो रही है उसकी फ्रीक्वेंसी किसके बराबर या किससे बड़ी होनी चाहिए? थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या उससे ज्यादा होगी, तो लाइट इसके ऊपर क्या होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन का यहाँ से क्या होगा, इजेक्शन स्टार्ट होगा। यहाँ तक पहला कॉन्सेप्ट क्लियर कि नहीं क्लियर? अब दूसरा काम हम करते हैं, मैं आपको समझाता हूं। अब प्लीज बच्चा बात नहीं समझने का प्रयास करेंगे हम। हम क्या करते हैं, मान लो ये ब्लू कलर की लाइट इसके ऊपर इंसिडेंट कर रहे हैं और इसकी इंटेंसिटी कम कर दे रहे हैं, मतलब ब्लू कलर तो है लेकिन बहुत धीरे जल रही है ब्लू कलर, देखो एकदम बहुत धीरे जल रही है। तो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन कैसा है? धीरे। फोटो इलेक्ट्रिक करंट कितना है देखो, अभी देखो कम हो जाएगा, अभी बहुत कम हो जाएगा, अभी देखते रहो कहां पे आ जा रहा है बेचारा। फोटो इलेक्ट्रिक करंट यहां पे देखते रहिएगा, ए लगभग जीरो के बराबर, मतलब थोड़ा बहुत करंट निकल रहा है। अब जैसे जैसे हम इंटेंसिटी बढ़ाएंगे बेटा, देखो इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो रहा है देखो, और तेज हो रहा है, करंट बढ़ रहा है क्या, फोटो इलेक्ट्रिक करंट। थोड़ा और मैंने बढ़ाया, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन देखो और तेज हो गया, करंट बढ़ रहा है क्या, थोड़ा और बढ़ाया, क्या मैं बढ़ा रहा हूं, यहां देखो, ये, ये देखो, ये देखो, ये, ये चेक करो, ये देखो यहां पे एकदम ब्लू लाइट एकदम कम हो गई, इंटेंसिटी कम, अब धीरे धीरे ब्लू ही है लेकिन उसकी इंटेंसिटी क्या हो रही है, बढ़ती चली जा रही है। जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे इसकी फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, बढ़ रहा है क्या, यस नो। तो ये आपके पास क्या था, पहला ऑब्जर्वेशन था। पहला ऑब्जर्वेशन क्या था,
सर तो अगर लाइट की फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तब भी तो इमिशन बढ़ेगा।
हमें फ्रीक्वेंसी से अभी मतलब नहीं, अभी हमने किसके किसके बारे में बात कर रहे हैं, effect of intensity versus photoelectric current. इसका मतलब जैसे जैसे लाइट की इंटेंसिटी यहां बढ़ाते चले जाएंगे, ब्राइटनेस सिंपल से आप बोलो तो, जैसे जैसे बढ़ाते चले जाएंगे वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी, ज्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा। अब ज्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा तो हम लोगों ने कहानी पढ़ा था क्लास चैप्टर नंबर थर्ड में, I is equal to A N E V D. अगर एन बढ़ेगा तो आई क्या होगा, बढ़ेगा। नंबर डेंसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन अगर यहां बढ़ रहा है तो करंट की वैल्यू भी क्या होगी, बढ़ेगी। इसका मतलब जल्दी से बताओ कि अगर आपने क्या पाया, अभी क्या पाया जल्दी बताइए, कि अगर आपने क्या बढ़ाया, इंटेंसिटी बढ़ाया, इसका मतलब intensity is directly proportional to photoelectric current, photoelectric current. अब अगर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, मुझे कोई बच्चा बता दे, स्ट्रेट लाइन। तो अगर हम इधर, अ, इंटेंसिटी लिख लें और इधर photoelectric करंट, इसको हम आईपी से रिप्रेजेंट करें। इनके बीच का ग्राफ कैसा आना चाहिए बताओ आप लोग? स्ट्रेट लाइन। बात समझ में आ गई? पहला ऑब्जर्वेशन क्या बोला बताओ? अगर कोई लाइट इंसिडेंट हो रहा है किसी मेटल सरफेस पे, जिस लाइट की फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है या थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर है, तो इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होगा। लेकिन जैसे जैसे आप इंटेंसिटी बढ़ाएँगे वैसे वैसे उसकी photoelectric करंट भी क्या होगा, बढ़ेगा। इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन तो तभी होगा जब उस मेटल सरफेस पे जो लाइट इंसिडेंट हो रही है उसकी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी के बराबर या उससे ज्यादा होगी, तभी इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन होगा, है ना। अगर कम फ्रीक्वेंसी का लाइट इंसिडेंट करेंगे तो देखा था आपने इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं हो रहा। आप इंटेंसिटी भले ही बढ़ा दो, इजेक्शन, जैसे देखो मैं आपको दिखा देता हूं, आप कहोगे कि सर वो भी मैं दिखा देता हूं कि मैं इंटेंसिटी बढ़ाता चला जाऊं लेकिन फ्रीक्वेंसी, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी कम रख दूं तो भी क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं होगा। मैं आपको चेक करा के दिखा देता हूं, देखिए ठीक है। जैसे ये मेटल था आपके पास, तो मैं यहां क्या काम करता हूं, इसकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी क्या आती है, मान लो ये ग्रीन वाली लाइट पे चले जाते हैं, ठीक है। अब देखो इसकी इंटेंसिटी फुल है, फिर भी इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं हो रहा है, नहीं हो रहा ना। इसका मतलब लाइट इलेक्ट्रॉन का भी इजेक्ट होगा जब फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा या उसके बराबर होगा, तभी इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होगा। और फिर उसके बाद आप इंटेंसिटी बढ़ाइए या घटाइए, उसी हिसाब से वो वेरी करेगा। बात समझ में आ गई? यस नो? अब देख लो यहाँ पे थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से कम है, लेकिन फिर भी हम इंटेंसिटी कुछ भी कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन नहीं हो रहा है। क्लियर है यहां तक? यस नो? चलो तो पहला हेडिंग लिखो बच्चों फटाफट, ये फिगर बनाइए। पहले तो ये फिगर बनाइए, कहां गया भाई साहब, ये फिगर बनाइए और हेडिंग लिखिएगा experimental verification for photoelectric effect, उसमें ये फिगर बनाइए। उसके बाद पहला ऑब्जर्वेशन में ये लिखने से पहले कुछ स्टेटमेंट लिखवाएँगे, फटाफट लिखिए तो। इसके नीचे बेटा स्टेटमेंट लिखिएगा, ये क्या था आपके पास, effect of intensity of light on photoelectric current. इसके नीचे एक स्टेटमेंट लिखिएगा, लिखिए photoelectric current, photoelectric current is directly proportional to, photoelectric current is directly proportional to the intensity of photoelectric current is directly proportional to the intensity of incident radiations, intensity of incident radiations provided, provided the intensity of, sorry, uh, provided the frequency of, ऐसे लिखो, provided the frequency of, provided the frequency of incident radiation, provided the frequency of incident radiation must greater than the threshold frequency, must be greater than or equal to threshold frequency, must be greater than or equal to threshold frequency. यहां तक क्लियर हुआ? चले नेक्स्ट। तो पहला ऑब्जर्वेशन समझ में आया कि अगर लाइट की इंटेंसिटी आप जैसे जैसे बढ़ाएंगे वैसे वैसे फोटो इलेक्ट्रिक करंट की वैल्यू क्या होगी, बढ़ेगी। इसका मतलब ये जो एमिटर है वो ज्यादा रीडिंग शो करेगा, है ना, करंट की वैल्यू ज्यादा शो करेगा। चले सेकंड ऑब्जर्वेशन,
ग्राफ बना ना।
हाँ ग्राफ बना लीजिए फटाक से, ये लिख करके ग्राफ बना लीजिएगा, ये लिख लीजिएगा और ग्राफ थोड़ा से बना लीजिए। आईपी क्या है इसको लिख लीजिएगा, photoelectric current, photoelectric current. ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट बनता कहां है बेटा? यहां जो इलेक्ट्रॉन मूव कर रहा है यहां पर बनता है ये आईपी, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से जो करंट बन रहा है उसको हम बोलते हैं फोटो इलेक्ट्रिक करंट। तो पहला ऑब्जर्वेशन हम सबको क्लियर हो गया कि भाई जैसे जैसे इंटेंसिटी बढ़ाएंगे वैसे वैसे क्या बढ़ेगा, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बढ़ेगा। चले दूसरे ऑब्जर्वेशन की तरफ। चलिए आप देखिए, दूसरा हेडिंग आपके पास होगा effect of potential. Second observation होगा effect of potential on photoelectric current. बहुत ही प्यारा, इसी से ज्यादा क्वेश्चन आता है। दूसरा और तीसरा ऑब्जर्वेशन बहुत बार पूछा गया, बहुत बार पेपर में, मतलब सीबीएसई का फेवरेट, सीबीएसई का फेवरेट। इसमें कुछ पॉइंट वाइज हम लोग नोट करेंगे, ठीक है। इसमें हम लोग कुछ पॉइंट वाइज नोट करेंगे कि आपको याद हो जाएगा तुरंत, नहीं तो पूरा एक पैराग्राफ लिखवाएंगे तो याद ही नहीं होता आपसे क्या होता है। तो चलिए पहले हम लोग एक एक वापस से अपना एक एक्सपेरिमेंट देखते हैं और कुछ चीजें समझने का प्रयास करते हैं। आइए वापस से उसी एक्सपेरिमेंट को दोबारा देखते हैं और इसमें पहला बात हम लोग समझने का प्रयास करेंगे जिसको हम लोग क्या कहते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं स्टॉपिंग पोटेंशियल। चलिए तो मैं एक पहले तो एक ऐसी लाइट ले लूं जिस पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन हो रहा हो।
जिस पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन हो रहा हो। यहां हो रहा है, इंटेंसिटी फुल है, है ना। अब थोड़ा ध्यान दीजिए, यहां करंट बन रहा है, फोटो इलेक्ट्रिक करंट बन रहा है। अब मुझे क्या करना है, इंटेंसिटी भी रहे और जो लाइट इंसिडेंट हो रही है उसकी फ्रीक्वेंसी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा भी है, फिर भी मैं चाहूं कि इलेक्ट्रॉन यहां से इजेक्ट ना हो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा। अब ध्यान से मेरी बात सुनिए, आप लोग बहुत तेज आदमी हैं, हम मानते हैं, लेकिन हमारी तेजी को भी थोड़ा सा महसूस करिए, ठीक है। चलिए, क्या है तेज, तेजू लोग। अब अगर मैं बोलूं इसमें, ये था कैथोड, आगे भाई साहब इधर आइए आप, ये था क्या, ये क्या था कैथोड, और ये क्या था एनोड। एनोड बैटरी के किससे कनेक्टेड है, नेगेटिव से, और, अम, कैथोड किससे कनेक्टेड है, पॉजिटिव से, ठीक है। अच्छा सर, अब थोड़ा सा ध्यान सुनिएगा, इस एनोड को ये क्या आ रहा है आपके पास यहां से, इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन कैसा होता है नेचर, नेगेटिव। इसका मतलब इस एनोड को कितना ने-, कम से कम नेगेटिव पोटेंशियल दे दें, इसको ने-, नेगेटिव पोटेंशियल कितना कम से कम दे दें, ये भी नेगेटिव हो जाएगा, ये भी नेगेटिव होगा। क्या नेगेटिव नेगेटिव अट्रैक्ट करेगा क्या? नहीं करेगा। मतलब अभी एनोड स्टार्टिंग में पास जो आपके पास एनोड था वो बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट था, और ये जो कैथोड था बैटरी के नेगेटिव से कनेक्ट था, ठीक है। लेकिन अब हम क्या करेंगे, इस एनोड को किससे कनेक्ट कर देंगे, नेगेटिव से। इतना कम से कम नेगेटिव पोटेंशियल दे दें इस एनोड को, ये भी हो गया नेगेटिव, और ये भाई साहब ऑलरेडी नेगेटिव है। इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ आने देंगे क्या? नहीं आने देंगे। वो क्या करेंगे, रिपल करेंगे, रिपल करेंगे, रिपल करते करते इतना रिपल करेंगे कि इलेक्ट्रॉन यहां से यहां तक पहुंच ही नहीं पाए। जब इलेक्ट्रॉन नहीं पहुंच पाएगा तो करंट बनेगा क्या? नहीं बनेगा। कैसे सर? ऐसे सर। थोड़ा ध्यान देते हैं, मैं यहां की पोटेंशियल को चेंज करता हूं और मैं आपको दिखाता हूं। मैं यहां पे देखो सब कुछ सेम है, है ना, इंटेंसिटी भी है, फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट भी है, इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन भी हो रहा है, लेकिन मैं क्या कर रहा हूं, यहां की पोटेंशियल को मैं चेंज कर रहा हूं। और देखो क्या हो रहा है, देखना, देखते रहना। ये देखो, अब ये इनको रिपल कर रहा है, इलेक्ट्रॉन को अपने तरफ आने नहीं दे रहा, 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 मैं बढ़ा दिया। इलेक्ट्रॉन जब यहां से यहां तक पहुंचे ही नहीं तो फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो गया, जीरो हो गया। इसका मतलब इस एनोड को हमने एक पोटेंशियल दिया, एक नेगेटिव पोटेंशियल दिया, जो यहां वाले नेगेटिव इलेक्ट्रॉन्स को क्या कर रहा है, रिपल कर रहा है, अपने तरफ आने ही नहीं दे रहा है। तो इस एनोड पे जो पोटेंशियल दिया गया है, इसी पोटेंशियल की वजह से इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट क्या हो गया, स्टॉप हो गया। स्टॉप हो गया ना। तो ऐसे पोटेंशियल को हम क्या बोलते हैं, स्टॉपिंग पोटेंशियल या कट ऑफ पोटेंशियल। तो अगर कोई पूछ दे व्हाट इज स्टॉपिंग पोटेंशियल, तो आप क्या बोलोगे बताओ?
किस प्लेट को पोटेंशियल दिया गया था जिसकी वजह से करंट एनोड को दिया गया था? कैसा पोटेंशियल दिया गया था? मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल दिया गया so that photoelectric current becomes zero. यहां से जो photoelectric करंट है वो जीरो हो जाए, ऐसे मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल को ही हम क्या बोलते हैं? स्टॉपिंग पोटेंशियल। तो what is stopping potential? The minimum negative potential given to plate A, that is anode, so that the photoelectric current becomes zero. It's called stopping potential या कट ऑफ पोटेंशियल। पहली कहानी समझ में आई? यस या नो? आगे सबको? चलो, तो पहला हेडिंग हो गया हमारे पास स्टॉपिंग पोटेंशियल। देखो लिखो, इसके अंदर पहला हेडिंग आपके पास क्या होगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल। अब इसके अंदर पहला स्टॉपिंग पोटेंशियल और कट ऑफ पोटेंशियल। लिखिए इसके बारे में फटाक से। The minimum, it is the minimum negative potential, it is the minimum negative potential. इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों? वी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। It is the minimum negative potential given to plate A, bracket में लिखेगा that is anode. It is the minimum negative potential given to plate A, that is anode, so that, so that the photoelectric currents become zero, so that the photoelectric currents becomes zero, bracket में लिख लीजिएगा that is IP equal to zero, that is IP equal to zero, is called, is called cutoff potential or stopping potential. It's called cutoff potential or stopping potential. ठीक है, it's called cutoff potential or stopping potential. दूसरा पॉइंट, अब एक्सपेरिमेंट का ऑब्जर्वेशन है दूसरा, थोड़ा ध्यान समझिएगा, ध्यान दीजिएगा सब लोग, ये समझ में नहीं आता बहुत सारे बच्चों को, फिर से हम इसको लाइव भी देखेंगे हम लोग, ठीक है, लाइव एक्सपेरिमेंट के साथ भी देखेंगे और पहले हम लोग समझेंगे, उसके बाद लाइव एक्सपेरिमेंट पे चलेंगे, ठीक है।
सो हम क्या करते हैं, एक, एक ही कलर की लाइट ले लेते हैं, ठीक है, ब्लू कलर की लाइट ले लेते हैं, ठीक, या ग्रीन कलर, मतलब ग्रीन पे तो नहीं इजेक्ट हो रहा, ब्लू कलर की लाइट ले लेते हैं, है ना। लेकिन उन दोनों की इंटेंसिटी अलग-अलग कर देते हैं। इंटेंसिटी मतलब समझ रहे हो क्या, एक बहुत ज्यादा ब्राइट हो, एक थोड़ा हल्का हो, दोनों की इंटेंसिटी अलग-अलग, ऐसे। ये इंटेंसिटी आई वन है और इसकी इंटेंसिटी आई टू है। पहले वाले की इंटेंसिटी थोड़ा कम है और दूसरे वाले की इंटेंसिटी क्या थोड़ा ज्यादा है, लेकिन दोनों की कलर क्या है, सेम। इसका मतलब फ्रीक्वेंसी क्या है, कांस्टेंट, ठीक है। दोनों की फ्रीक्वेंसी हमने क्या लिया, कांस्टेंट। क्या पाएँगे हम, अगर दो लाइट हो, दोनों का कलर सेम हो, लेकिन उन दोनों की क्या हो, इंटेंसिटी अलग-अलग हो, तो उन सबका स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगा, सेम होगा। ठीक है, मेरी बात समझ में आ रही है? मैंने क्या बोला, दो लाइट हो, दोनों की क्या सेम हो, फ्रीक्वेंसी सेम हो, मतलब कलर सेम हो, मोटी मोटा ना, फ्रीक्वेंसी सेम हो, लेकिन दोनों की इंटेंसिटी क्या हो, अलग अलग हो, तो दोनों का स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा मिलेगा, सेम मिलेगा। ठीक है, यहाँ तक समझ में आया? अच्छा, इसका मतलब ऑब्जर्वेशन नंबर टू में आपके पास ये हो गया, stopping potential does not depend on the intensity of light when frequency remains constant. अगर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है तो इंटेंसिटी कुछ भी हो, उन सबका स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा होगा, सेम होगा। सर कहना क्या चाह रहे थे, थोड़ा एक बार समझा देते तो अच्छा लगता। तो उसको भी देखा जाए, देखो देखो समझने में ही भलाई है, नहीं तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, ऐसा समझ में नहीं आता। तो अगले एक्सपेरिमेंट को हम लोग देखते हैं यहाँ पे फिर से, क्या सेम होना चाहिए, क्या सेम होना चाहिए, फ्रीक्वेंसी सेम होना चाहिए। चलो मैंने देख लो, अब यहाँ पे ध्यान देना सब लोग बच्चों, यहाँ पे कौन से कलर की लाइट है, ब्लू कलर की लाइट है। अभी इंटेंसिटी कितनी है, हंड्रेड परसेंट। थोड़ा ध्यान से सुनिएगा, इसका स्टॉपिंग पोटेंशियल कितना है, लगभग फाइव वोल्ट। प्लीज ध्यान दीजिए यहां पर फाइव वोल्ट। अब मैं क्या कर रहा हूं, इसकी इंटेंसिटी कम कर देता हूं, तो भी इसका स्टॉपिंग पोटेंशियल देख रहे हैं फाइव वोल्ट पे ही रह रहा है या कम हो रहा है या ज्यादा हो रहा है। देखो मैं क्या करता हूं, इसकी इंटेंसिटी कम कर देता हूं, यहां से करता हूं, उतने पे ही है ना, वहीं पे तो कोई इलेक्ट्रॉन निकल कर रुक जा रहा है, लग रहा है ना। इसका मतलब इंटेंसिटी कुछ भी हो, उनकी स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगी, सेम रहेगी। Stopping potential does not depend on the intensity of light when frequency remains constant. यहां तक क्लियर हुआ सेकंड ऑब्जर्वेशन। चलिए आगे बढ़ते, थोड़ा सा देखते रहते हैं, समझने का प्रयास करेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चीज चल रहा है। सेकंड समझ में आया? अच्छा, इसको लिख लिया जाएगा। थर्ड इसमें क्या है, एक वर्ड आता है सैचुरेशन।
सैचुरेशन मतलब क्या होता है? नहीं, अब जैसे आप लोग केमिस्ट्री पढ़ते हो तो केमिस्ट्री में एक वर्ड आता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन। सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब होता है, हाँ आप लोग जानते हैं ना, एक, एक आपने ग्लास लिया, उसमें पानी लिया, उसमें एक चम्मच घोला तो चीनी घुल गया, दूसरा चम्मच घोला घुल गया, तीसरा चम्मच घोला घुल गया, चौथा चम्मच घोला घुल गया, पांचवा घोला घुल गया, छठवां में घोलने नहीं घुल रहा है। इसका मतलब क्या है, पाँच चम्मच के बाद वो सॉल्यूशन सैचुरेट हो चुका है। सैचुरेट होने का मतलब होता है, आप लोग जानेंगे ऐसे, इसके अंदर जो स्पेस होता है घुलता कहां पर है, शायद आप लोग केमिस्ट्री बहुत अच्छे से पढ़ते होंगे तो मैं आपको बता दूं, ये जो नमक या चीनी घुल करके कहां जाता है, ये जो खाली स्पेस दिख रहा है ना, इसी जगह को ऑक्यूपाई करता है, इसी जगह को ऑक्यूपाई करता है। अब ये जगह पूरे तरीके से भर गया तो अब इसके अंदर फर्दर आप नमक और चीनी मिलाओगे तो घुलेगा क्या, है ना? आप कितना भी चम-, नमक चीनी मिलाते रहो नहीं घुलेगा। इसका मतलब वो सॉल्यूशन क्या हो चुका है, सैचुरेट हो चुका है। इसका मतलब कुछ देर बाद आप उसके अंदर चीनी मिलाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, लेकिन घुलने का नाम नहीं लेगा। उसको हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। उसी तरह से यहां भी कुछ हो रहा है। ये है बेटा आपके पास फोटो इलेक्ट्रिक करंट को रिप्रेजेंट करेगा और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा, पोटेंशियल को। थोड़ा ध्यान समझिएगा। अब देखो धीरे धीरे यहां पर ध्यान दो, धीरे धीरे हम पोटेंशियल यहां से इधर से इधर बढ़ रहे हैं तो क्या बढ़ रहा है, करंट की वैल्यू बढ़ रहा है क्या, बढ़ रहा है क्या? लेकिन एक टाइम आ गया, इसके बाद आप बढ़ रहे हो तो करंट की वैल्यू क्या रह रही है, सेम रह रही है ना, रह रही है ना। तो इस पॉइंट को क्या बोलेंगे, इस करंट को क्या बोलेंगे, सैचुरेटेड करंट। इसके बाद आप वोल्टेज तो बढ़ाते जा रहे हो लेकिन करंट बढ़ने का नाम नहीं ले रहा है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सैचुरेटेड करंट। बात समझ में आई कि नहीं आई? यस नो। अब मुझे बताओ किसकी सैचुरेटेड करंट ज्यादा है, I one की या आई टू की? I one की या आई टू की? आई टू की। कैसे? इसका मतलब आप कहोगे जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा उसकी सैचुरेशन करंट भी क्या है, ज्यादा। एक इनकी देखिए ये सैचुरेशन करंट, सैचुरेशन करंट और एक इनकी देखिए सैचुरेशन करंट ये है ना, जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा उसकी सैचुरेशन करंट भी क्या है, ज्यादा। यहां पर आई टू बड़ा है किससे, I one से। उसी तरह से saturation current of third observation हो जाएगा, saturation current of I two is greater than the saturation current of I one. समझ में आ रहा है क्या? तीसरा देखते हैं, अच्छा चौथा, तीसरा हो गया, चौथा देखो। अब मैं बात करता हूं, मैंने आपको बताया था ईवी नॉट क्या था, इलेक्ट्रॉन वोल्ट, किसकी यूनिट, है ना? अब थोड़ा सा ध्यान समझना यहाँ पर। अगर हम बोले one by two kinetic energy बोले which is equal to E V naught. अब मैं आपसे बोलूं, थोड़ा ध्यान समझिए, ये भी ऑब्जर्वेशन बहुत ना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन भी आते हैं। क्या है कि अगर दो different intensity of light use किया गया, अगर उनकी फ्रीक्वेंसी सेम थी तो उनका स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा था? सेम था। जब स्टॉपिंग पोटेंशियल सेम था तो अगर आप कम ब्राइटनेस की लाइट डालो या ज्यादा ब्राइटनेस की लाइट डालो, दोनों से जो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी, वो कैसी होगी? वो भी सेम होगी, क्योंकि दोनों का वी नॉट क्या है? सेम है, तो इनकी काइनेटिक एनर्जी कैसी होगी? सेम हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब आप कम इंटेंसिटी की लाइट डालो या ज्यादा इंटेंसिटी की लाइट डालो, अगर दोनों का फ्रीक्वेंसी सेम है तो उनकी काइनेटिक एनर्जी भी कैसी होगी? सेम होगी। समझ में आया? पहला ऑब्जर्वेशन क्या था? स्टॉपिंग पोटेंशियल। स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या था? मिनिमम नेगेटिव पोटेंशियल किसको दिया गया? एनोड को, so that photoelectric current becomes zero, is called stopping potential या कट ऑफ पोटेंशियल। अब दूसरा ऑब्जर्वेशन क्या था बताओ? इंटेंसिटी कुछ भी हो, अगर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है तो उनका स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा होगा? सेम होगा। ठीक। तीसरा क्या था? जिसकी इंटेंसिटी ज्यादा उसकी सैचुरेशन करंट भी ज्यादा, जिसकी इंटेंसिटी कम उसकी सैचुरेशन करंट भी कम। चौथा क्या था? इंटेंसिटी कुछ भी हो, अगर फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट है तो काइनेटिक एनर्जी भी सबका क्या होगा? कांस्टेंट होगा, सेम होगा। बात समझ में आ गई? तो लिखो फटाफट heading, effect of potential on photoelectric current. और सबसे पहले ये ग्राफ बनाओ, effect of potential on photoelectric current, और ये ग्राफ बनाइए तड़ाक से आप लोग।
दूसरा लिख के बनाए।
सर दूसरा लिख के बनाए।
हाँ, दूसरा ये ऑब्जर्वेशन नंबर टू, उसके अंदर आप ए बी सी लिखिएगा, ए बी सी डी ऐसे लिख लीजिएगा,
ए वाला तो हो गया, बी लिख के बनाए हम लोग।
जैसे लिख लो ना। Next heading C point, third point, effect of, effect of frequency, हाँ, बोलो,
इसको लेट हो रहा है।
effect of frequency on
इसको आएगा
photoelectric current. तो जो आज का लेक्चर अटेंड किया सिर्फ उसी को वीडियो शेयर करेंगे, बाकी किसी को वीडियो शेयर नहीं करने वाले हैं,
यस सर, ये
बस। अब ध्यान दीजिए कौन लेट हो रहा है, कहाँ लेट हो रहे हैं, यहाँ पे ध्यान दीजिए, बहुत जरूरी चीज पढ़ रहे हैं आप। हाँ हाँ। अच्छा, इसका ग्राफ क्या होगा पहले समझते हैं, फिर इसके बाद इसका पॉइंट हम लोग बनाएंगे। अभी तक क्या था बेटा, चलिए अब तो ध्यान देंगे, समझने का प्रयास करेंगे। ये ग्राफ कुछ इस प्रकार से जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा। अब यहाँ इससे पहले वाले ऑब्जर्वेशन में क्या कांस्टेंट था बेटा, जल्दी बताओ। फ्रीक्वेंसी कांस्टेंट था। अब यहाँ पर हम इंटेंसिटी कांस्टेंट कर लेते हैं। I one equal to I two equal to constant. अब यहाँ चेंज किसको करेंगे? फ्रीक्वेंसी। इसको हम बोल लेते हैं म्यू वन और इसको बोल लेते हैं mu two. Let us suppose that mu two is greater than mu one. ठीक है, अब क्या दिखाई दे रहा है? अब दिखाई दे रहा है कि अगर इंटेंसिटी क्या है, सेम है, तो अगर दो डिफरेंट इंटेंसिटी ऑफ लाइट है, उन दोनों का स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा दिख रहा है? अलग अलग दिख रहा है, है ना? अच्छा, कैसे दिख रहा है? अब इसमें बताओ, जिसकी फ्रीक्वेंसी कम उसकी स्टॉपिंग पोटेंशियल कैसा दिख रहा है? कम। देखो कम हो गया ना। और जिसकी इंटेंसिटी म्यू टू ज्यादा है, देखो म्यू टू जो ऊपर है वो ज्यादा, जो नीचे है वो कम। म्यू टू ज्यादा तो उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल भी क्या है? ज्यादा। इसका मतलब हमें एक मोटी मोटा बात समझ में आने लगी कि स्टॉपिंग पोटेंशियल या frequency is directly proportional to क्या? स्टॉपिंग पोटेंशियल। कब? When intensity remains constant. जब इंटेंसिटी फिक्स्ड हो जाएगी, ध्यान से सुनिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग गड़बड़ कर देंगे थोड़े सी की वजह से ना गड़बड़ हो जाएगा। जब इंटेंसिटी कांस्टेंट हो गई, इंटेंसिटी कांस्टेंट का मतलब ब्राइटनेस एकदम एक ही जैसा है। एक लाल लाइट यूज कर लें और एक नीला लाइट यूज कर लें, दोनों ले लेते हैं, तो दोनों से हम पाएँगे क्या, इन दोनों की स्टॉपिंग पोटेंशियल अलग-अलग दिखाई देगी, है ना। दोनों की स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगी? अलग-अलग। इसका किसकी कब होगा? अब बताओ, लाल लाइट की फ्रीक्वेंसी क्या होती है? कम होती है, तो उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगा? कम होगा। ब्लू लाइट की फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है तो उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगा? ज्यादा होगा। सर देख लिया जाए, आइए देख लिया जाए, इसको भी देख लिया जाए, क्या कह रहा है भाई साहब, आइए समझने का प्रयास करते हैं। बात नहीं बेटा, ध्यान दीजिए। अब मैं क्या करता हूं, इंटेंसिटी सबकी फिक्स कर देता हूं, किस पे? ए, हंड्रेड पे फिक्स कर देता हूं, ठीक है। वन परसेंट दिख रहा है, पचास पे कर दूं, चलो पचास पे। पहले हम किस कलर का लाइट यूज कर रहे हैं? नीला। अब इसका हम चेक कर लेते हैं कितने पे एकदम करंट रुक जा रहा है एकदम, ये देखते हैं, ये पहुँच रहा है, अब यहाँ पर रुक जा रहा है ना, यहाँ पे आई की वैल्यू कितना दिख रहा है, जीरो दिख रहा है। बस मुझे इसी से मतलब है, आई से। और कम करके देख लेते हैं कहाँ पे एकदम मिनिमम जीरो हो रहा है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे ठीक है, कितना है, पॉइंट टू वोल्ट। अब देखो यहाँ मैंने क्या रखा, इंटेंसिटी है पचास, फ्रीक्वेंसी हमने रखा है कितना, पांच सौ तिहत्तर हर्ट्ज, ठीक है, और फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो गया है, जीरो, मतलब स्टॉपिंग पोटेंशियल आपको मिल गया। स्टॉपिंग पोटेंशियल वही होता है जहां पे फोटो इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अब मैं क्या चेंज करूंगा, इंटेंसिटी चेंज नहीं करूंगा, अब क्या चेंज करना है, फ्रीक्वेंसी, मतलब ब्राइटनेस पचास का पचास पे ही रहेगा। हमको चेंज क्या करना है, फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी मतलब इसका कलर चेंज करना है। अब मैं कलर आ जाता हूं थोड़ा सा हरे के तरफ, लो इस पे आ जाता हूं, इस पे तो इलेक्ट आगे बढ़ जाऊं, लो पर्पल आ जाऊं, लो पर्पल आ जाता हूं।
नहीं यस सर।
अब पर्पल पे देखो बेटा, इंटेंसिटी वही है पचास परसेंट, इंटेंसिटी पचास परसेंट, लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉन का इजेक्शन क्या हो रहा है, हो रहा है ना। इसका स्टॉपिंग पोटेंशियल देखो और अभी अलग होगा, इसका स्टॉपिंग पोटेंशियल कितने पे होगा तो ध्यान दो, ये है, कितने पर है, वन पॉइंट वन वोल्ट, दिख रहा है क्या? मतलब इंटेंसिटी तो सेम है लेकिन दोनों का स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या आया है, अलग अलग आया। अब किसका ज्यादा आया है बताओ, इसकी इसकी फ्रीक्वेंसी देखो ज्यादा थी, इसकी स्टॉपिंग पोटेंशियल भी ज्यादा आई है, और उसकी फ्रीक्वेंसी क्या थी, कम थी, और उसका स्टॉपिंग पोटेंशियल भी क्या आया था, कम आया था। बात समझ में आ गई? इसका मतलब stopping potential is directly proportional to frequency of incident light. Clear हो गया? चलिए सर, बहुत अच्छी बात। इसका मतलब एक बहुत अच्छी बात हमको समझ में आ गई कि इंटेंसिटी कुछ भी हो, अगर फ्रीक्वेंसी अलग-अलग है तो उनका स्टॉपिंग पोटेंशियल क्या होगा, अलग-अलग होगा। लेकिन इनकी सैचुरेशन करंट क्या होगी, जल्दी बताओ तो। सेम होगी। सैचुरेशन करंट कैसी होगी, सेम होगी। तो इसके अंदर दो ऑब्जर्वेशन लिखेंगे, ऑब्जर्वेशन नंबर वन ये होगा और ऑब्जर्वेशन नंबर टू सैचुरेशन करंट कैसा होगा, सेम होगा। बात समझ में आई? तो लिखो फटाफट।
डायग्राम बना
हाँ, पहले डायग्राम बनाइए आप लोग हेडिंग लिख करके, और ये जो हम कांस्टेंट लिखे ना, सब चीज लिखाइए, ये सब पूरा डायग्राम में लिखिएगा। लिखिए फटाफट। हाँ, ऑब्जर्वेशन में ए पॉइंट में, ए पॉइंट में लिखिएगा, for two different frequency of light, for two different frequency of light, if intensity remains constant, if intensity remains constant, then the light having higher frequency, then the light having higher frequency have higher saturation current, uh, have higher stopping potential, then the light having higher frequency have higher stopping potential, that is, that is the stopping potential is directly proportional to,
That इसके बाद
that is the stopping potential is directly proportional to
frequency.
frequency of incident light, is directly proportional to frequency of incident light when intensity remains constant, when intensity remains constant. Second point, second point,
sir एक बार रिपीट कर दीजिए।
for two different frequency of light, if intensity remains constant, then the light having higher frequency have higher stopping potential, that is stopping potential is directly proportional to frequency of incident light when intensity remains constant. ठीक है, सेकंड ऑब्जर्वेशन लिखिएगा, for two different in, uh, frequency of light, for two different frequency of light, for two different frequency of light, if intensity remains constant, if intensity remains constant, then the saturation current also remains same. Then the saturation current also remains same. ठीक है, नेक्स्ट, बस लास्ट टॉपिक है, खत्म हो जाएगा। यहां तक क्लियर हो गया, बस लास्ट। अब है एक छोटा सा ग्राफ जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, हेडिंग होगा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन,
तो चौथा वाला।
नहीं चौथा नहीं, तीन ही ऑब्जर्वेशन होते हैं। Graphical representation between stopping potential and work function and frequency, stopping potential, stopping potential and frequency, अच्छा एक और बात, पीछे वाले ग्राफ में ये एक्सिस किसको रिप्रेजेंट करेगा? फोटो इलेक्ट्रिक करंट को, और ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? स्टॉपिंग पोटेंशियल। इस ग्राफ पे थोड़ा सा मॉडिफाई लिख लीजिएगा ना। अभी ये फोटो इलेक्ट्रिक करंट और पोटेंशियल के बीच में ग्राफ चल रहा था। अब जो हमारे पास ग्राफ है उसमें क्या क्या होगा, एक एंड पर क्या होगा स्टॉपिंग पोटेंशियल और दूसरे एंड पे क्या होगा फ्रीक्वेंसी। ये ग्राफ वेरी इंपॉर्टेंट, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है बहुत बार। इधर क्या है फ्रीक्वेंसी, इधर क्या है स्टॉपिंग पोटेंशियल। इसको हम लोग वी नॉट से रिप्रेजेंट करते हैं। थोड़ा ध्यान से समझने का प्रयास करेंगे। बताओ वर्क फंक्शन क्या था बेटा? ये हो गया म्यू और ये हो गया म्यू डैश। मैं पूछूं इसमें से फ्रीक्वेंसी ज्यादा किसकी है?
Mu dash.
Mu dash, very good. अब ये दो ग्राफ ऐसे पैरेलल लाइन जाएँगे और ये दोनों किसको रिप्रेजेंट करेंगे? वर्क फंक्शन, इसको बोलेंगे P, इसको बोलेंगे Q। तो जिसकी थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी ज्यादा उसकी वर्क फंक्शन भी क्या होगा? ज्यादा। तो किसका ज्यादा होगा? Phi of Q is greater than the phi of P। ये ग्राफ बना लीजिएगा, कभी-कभी आता है ग्राफ बना के, बताइए किसका वर्क फंक्शन ज्यादा होगा। फटाक से नोट कर लीजिए, तड़ातड़। ये दो मेटल है, मेटल Q है और ये कोई मेटल P है। इन दोनों का वर्क फंक्शन आपके पास फाई क्यू और फाई, तो जिसका स्टॉपिंग पोटेंशियल ज्यादा उसकी वर्क फंक्शन भी क्या होगी? ज्यादा होगी। फटाक से नोट कर लीजिए।